नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम बैलेट बॉक्स में। मैं हूं अरविंद। शहर दर शहर होते हुए आज मैं पहुंचा हूं Hapur. Hapur के इतिहास के बारे में आपको बता दूं, हस्तिनापुर से कभी ये जुड़ा हुआ था। तमाम तरह की खूबियां हैं इस शहर में। गढ़ मुक्तेश्वर यहीं पर है, जहां पर लाखों की संख्या में हर साल लोग यहां आते हैं। कई सारी बातें हैं यहाँ से जुड़ी हुई। अगर स्वतंत्रता संघर्ष से अगर बात करूं, अठारह सत्तावन की बात करूं, तो वहां भी कई लोग जो है इस संघर्ष से जुड़े और उन्हीं की शहादत को लेकर यहाँ पर एक मेला भी लगता है हर साल 10 मई को, जो एक महीने तक चलता है। साथ ही साथ उत्पादों की अगर बात करूं, यहाँ पर पापड़ यहाँ का बहुत प्रमुख है, स्टेनलेस स्टील पाइप यहाँ बड़ी संख्या में बनते हैं, हब कहा जाता है इसे। कई सारी खूबियां हैं, खामियां भी हैं, दिक्कतें भी हैं, परेशानियां भी हैं। वो परेशानियां क्या हैं, लोगों की उम्मीदें पूरी हुई या नहीं, आने वाले चुनाव में किस तरह की एक्सपेक्टेशन है युवाओं की, यहाँ की जनता की, ये सब जानने के लिए मैं यहाँ पर हूं। इस प्रोग्राम के जरिए इन सब पर बात करूंगा। जनता हमारे साथ मौजूद है। Hapur शब्द के बारे में एक बार बता दूं आपको कि ये हापर से बना है, जिसका मतलब होता है बागीचा। ये भी एक बागीचा है। Hapur की जनता यहाँ पर है और पार्टियों से जुड़े हुए कुछ नुमाइंदे भी हैं जो अपनी अपनी बात रखेंगे। विश्वास कहीं ना कहीं जनता का अपनी ओर लेने की कोशिश करेंगे। किस आधार पर जनता किधर जाए। जनता यहाँ मौजूद है, नुमाइंदे हैं पार्टी के, कौन-कौन लोग हैं एक बार परिचय करा दें, उसके बाद इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ मनोज वाल्मीकि हैं बीजेपी से, स्वागत है आपका। तेजपाल सिंह है समाजवादी पार्टी से, पुरुषोत्तम वर्मा एडवोकेट हैं, साथ ही साथ एनपी सिंह सामाजिक कार्यकर्ता और प्रदेश मीडिया प्रभारी, और अनिल आजाद हैं समाज सेवी एडवोकेट। सभी का बहुत बहुत स्वागत। जनता यहाँ पर है। सबसे पहले शुरुआत यहाँ से करूंगा। बहुत ही संक्षेप में आप अपनी पार्टी, अपने जो भी आयोजन है जिसकी वजह से जनता से आप जुड़ने जा रहे हैं, कैसे आपकी सत्ता दूसरों से अलग रहेगी, कैसे विश्वास मिलेंगे लोगों को, संक्षेप में सभी से।
देखिए, ये एक देशभक्ति, देशभक्ति के प्रति एक भाव है, जिस दृष्टि से हम सब लोग इस रूप में कार्य करते हैं। अब कौन किस तरीके से काम करेगा ये जनता जवाब देगी। जनता के ऊपर हम छोड़ देते हैं और जनता हमें देख रही है कि देश के प्रति हम कितने निष्ठावान हैं।
ठीक है पुरुषोत्तम जी, ठीक है जी।
क्वेश्चन
अब मैं आपसे जानना चाहूंगा किस तरह की दिक्कतें आप यहां पर देखते हैं और किस आधार पर, अगर आप बात करें समाजवादी पार्टी की, कई सारे आरोप लगाए जाते हैं, सड़क, बिजली, पानी, यहां तक कि कानून व्यवस्था को लेकर, वो चीजें क्या दूर हुई, दूर होंगी, किस आधार पर दोबारा आने की आप बात कह रहे हैं?
देखिए, यहाँ पर अभी जो वर्तमान में विधायक हैं वो कांग्रेस के हैं और यहाँ के जो नगर पालिका चेयरमैन हैं वो भाजपा की हैं, जो दोनों ही विकास के मामले में बिल्कुल फेल हैं, जिन्होंने ना नगर पालिका में काम करा है और कांग्रेस के जो विधायक हैं वो केवल और केवल एक बातों में बात, बाकी काम के नाम पे।
देखिए, आरोप प्रत्यारोप तो बहुत लगे हैं, आप लोगों की पार्टी ने केंद्र सरकार पर भी लगाए कि मदद नहीं मिली, लेकिन ज़िम्मेदारी आप लोगों की बनती है, सत्ता में आप लोग हैं।
हाँ देखिए हमारे युवा मुख्यमंत्री जी ने प्रदेश में, या Hapur की बात नहीं करा, Hapur में तो बहुत विकास करा, एक नया जिला बना, एक जिले में एक जो कुछ टाइम चाहिए भाई, अभी हमारी जो सरकार है नहीं, हमारा हॉस्पिटल यहाँ बन रहा, यहाँ कलेक्ट्रेट तैयार हो गई, सड़कें यहाँ बहुत अच्छी बन रही हैं, पूरे क्षेत्र में कहीं भी आप जाके देख लें, कोई भी सड़क ले लें, और पूरे प्रदेश में इतना विकास पिछले 40 वर्षों में किसी भी मुख्यमंत्री ने 40 वर्ष में इतना विकास नहीं करा जितने हमारे युवा मुख्यमंत्री जी ने, अखिलेश जी ने चार साल, साढ़े चार साल में विकास करा पूरे प्रदेश का।
वक्त आप वक्त और चाहिए आपको। नहीं। विकास नहीं।
और।
ठीक है, ठीक है, आपके हिसाब से विकास यहाँ भरपूर हुआ है और क्या होगा ये तो खैर जनता बताएगी। पुरुषोत्तम जी, आपके हिसाब से एडवोकेट हैं आप, दिक्कतें यहाँ की किस तरह से?
दिक्कतें यहाँ बात ये आ रही है कि आज तक Hapur विधानसभा की जहाँ तक बात है तो Hapur विधानसभा पे या तो बसपा का विधायक रहा है या कांग्रेस से रहा है या बीजेपी से रहा है, समाजवादी पार्टी से तो कोई विधायक रहा नहीं है, या और चेयरपर्सन जो वो भी इसी पार्टियों से रहे हैं। लेकिन Hapur में नाली सड़कें अव्यवस्थित तरीके से है। अभी स्वर्गाश्रम रोड पे एक नाला बन रहा है, उसे पाँच साल हो गए, उसमें कांग्रेस के विधायक की भी महत्वपूर्ण भूमिका है और साथ में बीजेपी चेयरपर्सन की भी भूमिका है। वो पूरा नहीं हुआ, कहीं वो डेढ़ फुट की नाली बन रही है, कहीं वो चार फुट की नाली बन रही है।
लेकिन आपके हिसाब से दिक्कतें हैं, शहर में बहुत सारी दिक्कतें हैं जिस पर काम होने की जरूरत है। एनपी सिंह जी सामाजिक कार्यकर्ता हैं आप, प्रदेश मीडिया प्रभारी हैं आप, आप किस तरह से देखते हैं शहर की दिक्कतों को और समाधान क्या?
देखिए, भ्रष्टाचार, रिश्वतखोरी, घोटालों के कारण जितना पैसा केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार से मिलता है उसका पूरा उपयोग नहीं हो पाता। शहर में नाली, सड़कें, खरंजे, अतिक्रमण के कारण लोग बहुत परेशान हैं और बार-बार अधिकारियों से शिकायत करने के बाद ही उनको पूरा नहीं किया जाता है, जबकि ये दिखा देते हैं, जन सुनवाई में भी हम बार-बार देते हैं कि बार-बार उनका निस्तारण दिखा देते हैं, परंतु 10% भी काम नहीं होता, तो इसमें सुधार की आवश्यकता है।
सुधार की आवश्यकता है। अनिल जी, अनिल आजाद, आपके हिसाब से?
मैं जो शहीद मेले की अभी आप बात कर रहे थे उसका पूर्व प्रधान और वर्तमान में संरक्षक हूँ। मेरी सबसे बड़ी मांग ये है, जो मुझे कमी महसूस हो रही है, आज प्रदेश और देश में, प्रदेश और देश की दोनों सरकार हिंदुस्तान में लगने वाले एकमात्र शहीद मेला जो एक महीने का यहाँ लगता है, उसको अभी हम आ, सरकार के मानचित्र में नहीं ला पाए हैं और हम चाहते हैं कि उस मेले को ऐतिहासिक सरकार की तरफ से लगाया जाए, ऐड मिले।
तो, तो ये यहाँ पर तमाम कमियाँ हैं, इन नुमाइंदों ने अपनी बातें रखी, सामाजिक कार्यकर्ता हैं, एडवोकेट हैं।
ये सबसे बड़ी कमी हमें यहाँ दिखाई दे रही है।
अब जो असली व्यक्ति हैं जो कहीं ना कहीं बदलाव के लिए जिम्मेदार हैं और होंगे, उनके पास, जनता के पास यूथ है, युवा है आप, दिक्कत आपकी क्या?
इस यहाँ सबसे बड़ी दिक्कत जाम की है जी। बहुत बड़ी दिक्कत है जाम की। वहाँ पर बहुत जाम लगता है।
भरोसा किस पर
ये भरोसा बीजेपी पे जाते हैं।
आपके हिसाब से?
सर मेरा सवाल ये है कि सपा सरकार से पूछना था कि इन्होंने बोला कि Hapur में सड़कें सब व्यवस्था ठीक है। हमारा गांव Hapur से बिल्कुल सटा हुआ है, लेकिन जो मेन रास्ता है वो सबसे ज़्यादा खराब हुआ है। तो वो अगर उस चीज़ पर निगाह डालें तो पता चल जाएगी सरकार की क्या कमी है।
क्या कमी है। तेजपाल जी आपके पास आऊंगा, जनता का सवाल आप नोट करके रखिए। आप आपके हिसाब से?
हमारा सर ये कहना है कि इस बार मोदी सरकार आनी चाहिए, क्योंकि वो काम भी कर रहे हैं अच्छा और विकास होगा मोदी सरकार से ही।
मोदी सरकार चाहिए, मोदी सरकार पर भरोसा। और भी लोग हैं, आप बताना चाहेंगे क्या दिक्कत आपके शहर की, कैसे दूर?
जैसा सिंह साहब ने भी कहा, भ्रष्टाचार के मुद्दे के ऊपर ये बोले, जो भ्रष्टाचार है मोदी जी, मैं एक्चुअली वामपंथी पार्टी से बिलोंग करता हूँ, लेकिन मोदी अभी जो काम कर रहे हैं, अभी जो भ्रष्टाचार की लड़ाई हम लोग लड़ते आए थे उसके ऊपर उनका पहला स्टेप है। देश में जो दूसरी क्रांति अभी होने की तैयारी है और इसके लिए सब लोगों को साथ रहना चाहिए और एकजुट होकर इस बात का समर्थन करना चाहिए कि इस समय जो चल रहा है, नोट परिवर्तन की जो चल रही है, इसमें थोड़ी सी कमियां हैं, लेकिन वो धीरे धीरे दूर हो जाएगी।
लेकिन सबके साथ की जरूरत है, सबका साथ सबका विकास। आपके हिसाब से क्या कुछ यहाँ दिक्कतें?
मोदी जी ने जो कदम उठाया है, ये आर्थिक, ये जो काले धन के ऊपर, ये बहुत बढ़िया उठाया है और आम जनता को कोई परेशानी नहीं है इससे। उन लोगों को परेशानी है जिन्होंने हजारों करोड़ दाब रखा है। इससे हमारा जो देश आगे बढ़ेगा, विकास करेगा और भ्रष्टाचार मुक्त होगा।
यहाँ वर्तमान सरकार की बात करें, वो बेहतर काम किया या नहीं?
वर्तमान सरकार ने कोई बेहतर काम नहीं किया, नहीं किया।
नहीं किया, नहीं काम किया। तो उम्मीदें जो है, उम्मीदें आपके हिसाब से बीजेपी पर।
राष्ट्र हित में भी नहीं है।
अच्छा, युवाओं की अगर बात की जाए, शिक्षा के स्तर की बात की जाए, साक्षरता यहाँ काफी अच्छा अगर आंकड़ों को देखा जाए, आपके हिसाब से लग रहा है कि पढ़ाई लिखाई ठीक है, बेहतर है, युवाओं को कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, उस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर है यहाँ पर?
जी सर, पढ़ाई लिखाई के मामले में कोई दिक्कत नहीं है Hapur के अंदर, लेकिन यहाँ पे डिसिप्लिन नहीं है।
ठीक है, हम्म,
डिसिप्लिन के मामले में सबसे पीछे है।
सबसे पीछे। आपके हिसाब से जाम, आपको क्या लग रहा है, आ, क्या दिक्कत है यहाँ पे?
जाम की बहुत बड़ी दिक्कत है।
हमारे यहाँ दिक्कत यह है कि जैसे हमारे यहाँ जब तक मोदी जी आएंगे, बीजेपी आनी चाहिए उत्तर प्रदेश में, जब भी विकास है और विकास नहीं होगा कि केंद्र में सरकार है तो राज्य में भी सरकार होनी चाहिए। अब केंद्र में अलग है, राज्य में सरकार अलग है, तो जब भी हाँ तभी होगा।
तभी होगा, मतलब इनका ये कहने का मतलब एक तालमेल होना चाहिए, केंद्र और राज्य की सरकार एक ही होनी चाहिए। आपके हिसाब से?
मेरे हिसाब से सर केंद्र की और राज्य की सरकार मिलकर के जब दोनों एक ही सरकार होंगी तभी कुछ विकास की उम्मीद की जा सकती है। दोनों की नीतियां अलग अलग होती हैं तो दोनों में टकराव की स्थिति बनी रहती है केवल।
टकराव, तो सरकार बदलेंगे इस बार यहाँ की?
बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल बदलेंगे। आप, आप क्या कहना चाहेंगे?
चेंज करेंगे जी गवर्नमेंट का, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
संतुष्टि है, दिक्कतें क्या है यहाँ की जो आपको लग रहा है कि नहीं हुई, आपने उम्मीद की थी, वो उम्मीद पर जो है सरकार खरी नहीं उतरी?
कहते हैं यही है, क्या नाम है, प्रशासन सही तरीके से डिसिप्लिन में नहीं काम कर रहा है कहीं भी, एक तरफा फेवर कर करता है आम लोगों के लिए यही परेशानी है शहर में।
हम्म, हम्म, आम लोगों के लिए काम सरकार ने नहीं किया, आपके हिसाब से?
जी सर, हमारा गाँव असोड़ा है और हमारे गाँव में सफाई का कोई भी नाम नहीं है। दो तालाब ऐसे हैं जो पूरे गाँव का कूड़ा उसके अंदर गिरता है, उससे गंदगी बहुत पैदा होती है।
गंदगी एक बहुत बड़ी समस्या है। सफाई अभियान को लेकर तमाम तरह के प्रचार किए गए, दावे और वादे, केंद्र सरकार के कई सारे कार्यक्रम हैं, राज्य सरकार ने भी उसी तर्ज पर शुरुआत की, लेकिन हकीकत यहाँ पर यह है। महिलाओं को लेकर कई तरह के जो है योजनाएं सरकार ने चलाई है और लॉ एंड ऑर्डर को लेकर तमाम तरह के सवाल उठे हैं। कुछ यहाँ पर स्टूडेंट्स भी हमारे साथ हैं, आप बताना चाहेंगे किस तरह की दिक्कत आप फेस करती हैं?
सबसे पहले तो ये सेफ नहीं है गर्ल्स के लिए यहाँ पर। जो है कि जैसे दिल्ली में या अहमदाबाद में अहमदाबाद में जैसे मोदी सरकार है, उनके यहाँ रात के ग्यारह बजे लड़कियाँ जाती हैं, इतनी उनके यहाँ दिक्कतें नहीं है। लेकिन हमारे यहाँ रात के नौ बजे भी क्या सात बजे अगर हम लोग जाते हैं तो ज़्यादातर दिक्कतें हमें से
दिक्कतें हैं, डर लगता है, डर लगता है आपको। बदलाव चाहेंगी?
या ऑफ कोर्स मोदी सरकार ही करेगी।
कौन करेगा बदलाव? मोदी सरकार पर आपका भी भरोसा। आपके हिसाब से कौन सी दिक्कत है, आपको क्या लगता है? आते जाते सब कुछ ठीक?
तो मैं बोलना चाहती हूँ, जैसे अभी आगे वाले सर ने बोला कि स्टडीज़ के लिए काफ़ी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरे हिसाब से यहाँ पे स्टडीज़ के लिए प्रॉब्लम है बिकॉज़ अगर आप कॉलेज जाके देखो या फिर स्कूल्स लाइफ में जाके देखते हैं तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा, कास्ट के लिए बोलते हैं सब लोग आजकल। और ज़्यादातर आप देखोगे तो अभी तो मोस्टली रैगिंग हो कम हो गई है, लेकिन आजकल भी रैगिंग है अभी यहाँ पे कॉलेज लाइफ में भी है। और आप देखोगे तो यहाँ पे अगर बहुत रश है, ट्रैफिक बहुत ज़्यादा रहता है, तो उसकी वजह से भी कॉलेज लाइफ में दिक्कतें हो जाती हैं लेट।
जाहिर सी बात है, ट्रैफिक को लेकर दिक्कतें हैं, शिक्षा का स्तर उतना बेहतर नहीं है और जाहिर सी बात है अगर शिक्षा का स्तर बेहतर बेहतर नहीं होगा, युवा अगर आगे पढ़ाई ठीक से नहीं करेगा तो वो कैसे आगे बढ़ेगा, जो कि देश का भविष्य कहा जाता है। आपके हिसाब से क्या दिक्कत है यहाँ पर, कैसे दूर?
सर सबसे बड़ी दिक्कत यहाँ पर हमारी भ्रष्टाचार है, ऐसा मुझे लगता है। अगर भ्रष्टाचार पे लगाम होगी तो अपने आप सब चीज़ें ठीक हो जाएंगी, लेकिन ये सरकार आने के बाद भ्रष्टाचार, उम्मीद थी कि एक युवा मुख्यमंत्री है कम होगा, लेकिन वो उल्टा ज़्यादा बढ़ गया, ऐसा मुझे लगता है।
बढ़
हर सरकारी महकमे में आप जाएंगे, बिना पैसे के आपका कोई काम नहीं होगा, किसी भी स्तर पे नहीं होगा। पहले लोग चलते थे, पहले नोट चलते थे छोटे, अभी नोट बड़े चलते हैं। तो मोदी जी ने बड़े नोटों पे लगाम लगाई है, शायद भ्रष्टाचार इससे रुकेगा, ऐसा हमें लगता है।
ऐसा नहीं, ऐसा लेकिन हो नहीं रहा, हकीकत ऐसा नहीं है।
जी नहीं
अच्छा, अगर दिक्कतें हैं, परेशानियां हैं, हम युवा हैं, हम ही बदलेंगे वोट की ताकत से, कौन सी पार्टी बेहतर लग रही है?
नहीं, इस समय तो जो मुझे लगता है सिर्फ बीजेपी ही एकमात्र हमारे पास विकल्प है, शायद कुछ नहीं से यही बेहतर है।
कुछ नहीं से यही बेहतर है, एक भरोसा आपका बीजेपी पर, बदलाव वो लाएंगे।
हाँ।
अच्छा, यहाँ पर एक और बात है, जातीय समीकरण की बात बहुत की जाती है, चाहे कोई पार्टियां माने या ना माने, लेकिन कहीं ना कहीं वो आ, काम करता है क्या? कई तरह की बातें कही जाती है, जनता के बीच में हूं मैं, आप ही लोगों से जानना चाहूंगा, लगता है आपको जातीय समीकरण काम करता है यहाँ पर? जाति के आधार पर वोट पड़ते हैं, उस तरह की गुटबाजी होती है, लोग आ, कहीं ना कहीं पार्टियां जो है उन लोगों को लॉबिंग करके अपनी तरफ लाने की कोशिश करती है।
जाति का तो यहाँ पर है काफ़ी यूपी के अंदर, और यहाँ पर करप्शन भी बहुत ज़्यादा है और पुलिस प्रशासन में बहुत ज़्यादा करप्शन है, बिना पैसे के काम होता ही नहीं है यहाँ पर।
है। जाहिर सी बात है, करप्शन अगर भ्रष्टाचार होगा तो तमाम कोशिशें जो है,
कोई मतलब सही काम कराने के लिए भी कोई अगर, अगर चरित्र बनवाने के लिए भी जा रहा है, उसके लिए पुलिस वाले कहते हैं पहले दावत दो तभी बनेगा।
अच्छा, ऐसी स्थिति में समाधान क्या दिखता है आपको, क्या रास्ता क्या है जनता के पास?
समाधान यही है, मोदी जी आते रहेंगे, समाधान होता रहेगा, नहीं तो सारे चोर हैं जितने भी नेता हैं दुनिया भर के, पूरे हिंदुस्तान में जो जितने भी नेता हैं किसी भी पार्टी के ले लो, सब चोर हैं, इन्हें पैसा चाहिए। मोदी जी पैसे को इनसे छीन रहे हैं तो इनका दर्द हो रहा।
क्यों भैया, आपको भी यही लगता है? यही लगता है, वही एक पार्टी है। चलिए, लोगों का समर्थन यहाँ पर दिख रहा है, ताली के जरिए उन्होंने अपना समर्थन। आपको लग रहा है कि इस पार्टी में इस तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी? संपूर्ण तो कोई नहीं है।
देखिए, मैं तो ये कहना चाहता हूँ, सत्तर साल पहले हमारा देश आज़ाद हुआ, तो मैं तो ये चाह रहा हूँ, मुझे जो लग रहा है कि फिर से देश आज़ाद हुआ है, ऐसा लग रहा है।
ऐसा लग रहा है। चलिए, बहुत बड़ी बात कह रहे हैं आप। क्या लग रहा है आपको, किस तरह की दिक्कत आपको आते जाते महसूस होती है?
दिक्कतें हमारे यहाँ पे इतनी है कि जैसे हमारा यह रेलवे स्टेशन से मार्ग आता है Hapur में, तो ये इतना जर्जर हो चुका है और कम से कम 10-12 साल पहले बना होगा, उसका निजात नहीं मिल पा रही है। रास्ते में पानी भरा हुआ है, इधर रास्ते पे चले जाओ रास्ता कोई ख़राब है, नालों की सफाई नहीं है, कोई भी सुविधाएं जो गाँवों में आ रही हैं, जो समाजवादी सरकार कहती है, बड़े बड़े दावे करती है कि हमने ये दिया, हमने गाँवों में ये किया, बहुत बहुत सारी दिक्कतें हैं।
सफाई को लेकर बहुत बहुत दिक्कत है, सफाई नहीं है यहाँ पर। और आपके हिसाब से?
भ्रष्टाचार, ट्रैफिक।
भ्रष्टाचार और ट्रैफिक, बहुत ही क्लियर तरीके से आपने बोला। और वाकई ये आ, जो भी दो चीज़ें आपने बताई, भ्रष्टाचार जो सबसे बड़ी दिक्कत है यहाँ पर, और ट्रैफिक भी हमने आते जाते देखा कि वाकई यहाँ पर ट्रैफिक उस तरह से नहीं सुचारू रूप से व्यवस्थित है। आपके हिसाब से?
बिल्कुल ट्रैफिक ज़्यादा है, ज़्यादा से ज़्यादा ना सफाई है ना पानी का तो निकाल पूरे Hapur में ही नहीं है, कहीं भी नहीं है, बहुत ज़्यादा है, ज़्यादा है।
पानी का वेस्टेज ज़्यादा है, पानी के निकास की व्यवस्था प्रॉपर तरीके से नहीं है। आपको?
सर हमारे देश में मतलब हमारे राज्य में जो दारू के ठेके हैं ये सब बंद होने चाहिए। बिहार में बंद हो चुके हैं तो यूपी में क्यों नहीं बंद हो सकते ये?
यूपी में क्यों नहीं? जाहिर सी बात है कि शराबबंदी को लेकर जिस तरह से नीतीश सरकार को एक प्रसिद्धि मिली और उन्होंने उसको लागू किया, यहाँ क्यों नहीं हो सकता है? आपको क्या दिक्कत लगती है?
दारू से यहाँ बच्चे और बिगड़ रहे हैं, दारू ज़्यादा चलने से। जब बिहार इतना पिछड़ा वर्ग है वो बंद कर सकता तो यूपी तो और अच्छा राज्य है, यहाँ बंद करने में क्या दिक्कत हो रही है ना?
दिक्कत क्या है आखिर, तकनीकी दिक्कत क्या आ रही है? चाचा, आपको क्या लग रहा है, क्या दिक्कत आपको यहाँ पे लगती है, क्या जो सुधार होना चाहिए?
यहाँ सबसे ज़्यादा जो सफाई की और ट्रैफिक की और जो है भ्रष्टाचार की।
सफाई, ट्रैफिक, भ्रष्टाचार, क्या लगता है आपको किस तरह की दिक्कत?
सबसे मेन दिक्कत है Hapur के अंदर ट्रैफिक, ट्रैफिक जाम। इसमें लोगों का सबसे ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है। अगर आपको इस छोटा सा शहर है जहाँ पहुँचने में केवल दस मिनट पाँच मिनट का टाइम लगता है, उसमें लोगों के दो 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 तीन तीन घंटे लग जाते हैं।
सेम है, वही दिक्कत आपको भी लगती है आपके हिसाब से?
हाँ जी सर, बिल्कुल सेम चीज़ यही है जो सर ने कहा है अभी, क्योंकि अभी भी रिसेंटली आप इधर गढ़ रोड पर जाएंगे, देवनंदी हॉस्पिटल के वहाँ काम चल रहा है, वो पता नहीं कितने साल से चल रहा है और अभी भी कंप्लीट हुआ नहीं है वो।
तो चेंजेस होना चाहिए गवर्नमेंट में, और जो भी हो, कोई भी गवर्नमेंट बने वो अच्छा करना चाहिए, चेंजेस होना चाहिए कुल मिला के बात।
चेंजेस होना चाहिए। अब वो आपने तय किया है कि वो चेंज किधर जाएगा, किस पार्टी की तरफ?
सर एक्चुअल में कांग्रेस भी आ चुकी है और समाजवादी भी आ चुकी है, तो होपफुली बीजेपी कुछ कर सकती है।
बीजेपी कुछ कर सकती है, बीजेपी पर भरोसा। अच्छा, तमाम तरह की दिक्कतें हैं। मैं ये भी जानना चाहूंगा कि अगर इस सरकार के कार्यकाल को देखा जाए, अब लगभग लगभग खत्म होने जा रहा है, कुछ उम्मीदें थी आप लोगों की जो पूरी नहीं हुई, निराशा हुई, अब चुनाव नजदीक है, वो कौन से महत्वपूर्ण मुद्दे हैं जिसके हिसाब से आप जो है वोट करेंगे, वो सबसे ज्यादा जरूरी है?
भ्रष्टाचार
भ्रष्टाचार,
और बेरोजगारी।
ये बेरोजगारी दूर होनी चाहिए। बेरोजगारी को लेकर जाहिर सी बात है युवाओं को लेकर यहाँ पर कुछ किया गया?
हाँ सर, बहुत बेरोजगारी यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं किया गया जो प्रेजेंट सरकार है उन्होंने कुछ नहीं है गुंडागर्दी बढ़ी है दिन पे दिन।
गुंडागर्दी और ज़्यादा बढ़ी है।
दिन पे दिन गुंडागर्दी बहुत बढ़ी है सरकार के अंदर।
ठीक है, तो ये तमाम दिक्कतें हैं लोगों की, भ्रष्टाचार को लेकर लोग शिकायत कर रहे हैं, गुंडागर्दी की बात लोग कर रहे हैं, और यहाँ पर सफाई को लेकर जो शहर में और ट्रैफिक की जो चीज़ें देखने में आई, तमाम अलग-अलग तरीके से हमने बात की और रियल ग्राउंड की जो चीज़ें हैं जो इन्होंने खुद पर्सनली महसूस की है वो हमने आपके सामने रखी। आ, पार्टी के नुमाइंदे हैं, सबसे पहले आपके पास आना चाहूँगा, जो सवाल था इनका ट्रैफिक को लेकर, उस पर काम नहीं हुआ, सीधे तौर पर इन्होंने इल्जाम लगाया।
देखिए, ट्रैफिक यहाँ जो अभी फ्लाईओवर बन रहा, धीरे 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 ये फ्लाईओवर जैसे ही बन जाएगा, ट्रैफिक का जो फ्लो है वो आसान हो जाएगा, ट्रैफिक जाम की समस्या दूर।
सर ये बताइए, पूरा एक कार्यकाल खत्म हुआ, पाँच साल खत्म होने जा रहे हैं, वक्त पर्याप्त नहीं था इसके लिए?
नहीं, आप नया जिला बना है, किसी भी स्ट्रक्चर को खड़ा करने के लिए टाइम तो चाहिए। भाई यहाँ कलेक्ट्रेट बनने बने बनने जा रही है, हॉस्पिटल बन चुका है, और भी सब चीज़ें हैं, सड़कें बननी है, फ्लाईओवर बनना। भाई साहब का सवाल था कि भाई हमारे गांव की सड़क नहीं बनी, हमारे प्रदेश सरकार पैसे दे रही है। यहाँ जो लोकल किसी गांव की अगर सड़क नहीं बनती है, वो जो वर्तमान विधायक है उसका दायित्व होता है कि वो कहाँ सड़क बनी कहाँ नहीं बनी।
उसकी जिम्मेदारी है, हाँ ठीक है।
वहाँ की जो हमारी आम क्षेत्र की जो शिकायत है या क्षेत्र की जो समस्या है, हमारा वहाँ का जो प्रतिनिधित्व कर रहा है, जो वहाँ का नेता है, जो विधायक है, उसको वो समस्याएं उठानी है, उसके लिए वो।
मनोज जी साफ तौर पर ये कह रहे हैं कि पैसे मिलते हैं, लेकिन यहाँ के जो विधायक हैं दूसरी पार्टियों, खासतौर से बीजेपी के, वो कहीं तालमेल नहीं है।
देखिए, मैं आपसे बताऊं, नगर पालिका के द्वारा लगभग लगभग चार सौ सवा चार सौ करोड़ रुपए खर्च कराए और जो गाइडलाइन जिला अधिकारी ने और एचपीडीए ने ऊपर से शासन ने जारी कर दी, वो काम कर दिया। लेकिन ये दुखद घटना है शहर के लिए, इतना पैसा लगा और बिना प्लानिंग के लगा, सैटेलाइट के द्वारा पानी की निकासी के लिए और डाइवर्जन रूट डाइवर्जन के लिए शायद शासन और ऊपर से प्रदेश सरकार इसमें गंभीर होती तो पैसा अच्छा लगता और शहर को भी एक अच्छा मार्ग मिलता, एक जीवन को यहाँ जीने के लिए लोगों को अच्छा लगता।
अच्छा लगता। आ, पुरुषोत्तम जी, आपके हिसाब से समाधान क्या है? दिक्कतें तमाम तरह के लोग बता रहे हैं।
देखिएगा, समाधान, समस्याएं हैं तो समाधान तो होता है, लेकिन उसके लिए समय भी चाहिए। आप अगर राजनीति के मुद्दे की बात करेंगे तो सत्ता में तो बीजेपी बैठी हो, जैसे कि चेयरपर्सन यहाँ है और विधायक कांग्रेस के हैं, जिम्मेदारी समाजवादी पार्टी को दी जा रही है तो, तो निराधार है। समाजवादी पार्टी ने विकास करा, ये सबको पता है, लैपटॉप भी बटे हैं, कन्या विद्या धन भी बटा है, रोड और सड़कों के लिए भी है, हाईवे भी हो रहे हैं। Hapur का विकास की जहाँ तक बात है, जहाँ तक मेरी व्यक्तिगत नॉलेज है वो ये है कि Hapur की अभी कल परसों अखबारों में आ रही है कि दूसरे नंबर पर आ रहा है यूपी में रैंक के स्थान पर, पहले नंबर पर आ रहा, फिर भी यहाँ की पब्लिक ये कह रही है, सुरक्षा की भी बात आई थी।
अच्छा, ये ए, एक दिक्कत क्या ये भी है, अगर टेक्निकल बातें की जाए, केंद्र में किसी और की सरकार है, राज्य में किसी और की सरकार है, लोकल स्तर पर और पार्टियों के नुमाइंदे हैं, क्या इस तरह की दिक्कत की वजह से भी कहीं एक तालमेल नहीं बन पाता और विकास के कार्य रह जाते हैं?
विकास का आप देखिए फ्लाईओवर बन रहा है जो गढ़ रोड पे, वो करीब दो साल से बना हुआ है। सबसे पहले इस तरह के रोड जो बनते हैं तो पहले रोड साइड में निकाल दी जाती है, जैसे मेरठ बुलंदशहर रोड का ही हाईवे बना था, साइड से निकल गया। शहर दो भागों में बटा हुआ है, लोग बहुत परेशान हैं। उसके बाद दो रोड सैंक्शन भी हुए, दिखाए थे जल्दी बन जाएंगे, लोगों को दिक्कत ना हो, पर आज तक डेढ़ साल दो साल हो गए नहीं बना गया। मैंने कमिश्नर से खुद डीएम की शिकायत की थी इस बारे में, उनके सामने ही, तो साइड में नौ फुट की रोड तो बना दी गई, उसके बाद कुछ नहीं हुआ। लोग बहुत परेशान हैं, आठ आठ दस दस किलोमीटर घूम के आना पड़ता है।
परेशान है लोग। क्या लग रहा है सर आपको अनिल आजाद जी, क्या मौका एक बार और देना चाहिए इस पार्टी को या फिर बदलाव की जरूरत महसूस हो रही है?
नहीं, समाजवादी पार्टी को एक मौका और दिया जाना चाहिए। और समाजवादी पार्टी ने जो कि ऐतिहासिक काम किए वो किसी ने नहीं किए। समाजवादी पार्टी ने उत्तर प्रदेश के अंदर एक सबसे महत्वपूर्ण काम किया, जिस देश और जिस प्रदेश के अंदर यदि कोई महिला महिला या हमारी बहन बेटी बेटी किसी बेटी को जन्म देती है तो उसको को जो है उपेक्षित निगाहों से देखा जाता है। समाजवादी पार्टी ने हमारी बहन बेटी जो बेटी को पैदा करती है उसको मान सम्मान देने के लिए तीस हजार रुपए की एड, एड के दिलाने के काम किए।
ठीक है, तो आपके हिसाब से एक मौका और दिया जाना चाहिए। मैं फिर पब्लिक में आना चाहूंगा और बड़ी बात इस बार कहूंगा, आपने अपनी अपनी बातें रखी, समस्याएं बताई, इन लोगों के क्या दावे और वादे हैं। अब पब्लिक के हिसाब से एक बार जानते हैं समाधान क्या, कैसे आपका शहर विकास करेगा, दिक्कतें दूर होंगी। आप
जैसा सिंह साहब ने कहा कि कमिश्नर से डीएम की शिकायत की, यदि डीएम हमारे इस लायक ना होते तो क्या नंबर वन श्रेणी में होता क्या हमारा ये? मतलब वहां से सब कुछ सही चल रहा है और जैसा मैं लेकर रहा हूँ, नेता लोग है ना, यहाँ से कुछ भी करने के लिए तैयार नहीं है।
बड़ी बड़ी दिक्कतें आप लोगों के हिसाब से क्या यहाँ पर जिस पर काम होना चाहिए सबसे, चाहे पार्टी किसी की आ, सरकार किसी भी पार्टी की रहे, कौन सा काम जो सबसे प्रा, प्राथमिकता में प्राथमिकता में होना चाहिए?
सर यहाँ पढ़े लिखे आदमी बहुत है, मतलब जॉब की बहुत बड़ी दिक्कत है, जॉब की बहुत ज़्यादा।
दिक्कत है, जॉब पर काम बेहतर होना चाहिए, युवाओं के लिए काम होना चाहिए। आपके हिसाब से?
सर सबसे पहले सड़कों की समस्या ज़्यादा होनी चाहिए यहाँ पे।
सड़कों की समस्याओं को दूर करने की जरूरत है, बहुत यातायात का सुविधा यहाँ पर बिल्कुल नहीं है, बेहतर यातायात नहीं। आपके हिसाब से?
सर जाम मुक्त होना चाहिए Hapur और भ्रष्टाचार हटना चाहिए।
ठीक है, आ, समाधान की बात कर रहे हैं हम, समाधान पे बात कर रहे हैं, युवाओं के हिसाब से, यहाँ की पब्लिक के हिसाब से क्या रास्ता होना चाहिए, आप बताना चाहेंगे?
सर पहले कानूनी व्यवस्था सही होनी चाहिए और भ्रष्टाचार खत्म होना चाहिए।
उस पर चाहे जिसकी भी सरकार बने वो उस पर काम करे। आपके हिसाब से?
ये ट्रैफिक,
ट्रैफिक, आप
एक तो युवाओं को रोज़गार मिलना चाहिए और किसानों को गन्ना पेमेंट मिलना चाहिए, किसानों को गन्ना पेमेंट नहीं मिल रहा है।
हाँ, पश्चिमी उत्तर प्रदेश की एक बड़ी दिक्कत ये भी है, चाहे केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार, तमाम दावे और भरोसा जताया गया कि किसानों की मदद की जाएगी, लेकिन हकीकत हमने देखा है।
बिल्कुल जिस तरीके से किसान बहुत थोड़े थोड़े छोटे छोटे खेतों में अपना गन्ना उगा रहा है, उसके बावजूद उसको अपनी मेहनत का पैसा वापस।
बिल्कुल एक कृषि प्रधान देश रहा है और कहा जाता है कि यहाँ की पब्लिक जो है, जनता है, वो गांव में ही बसती है, लेकिन स्थितियां उसके हिसाब से नहीं है, काम उस तरह से नहीं हो रहा है। आपके हिसाब से यहाँ की दिक्कत क्या, कैसे दूर होगी?
सर सड़क जो अधूरी बनी है अभी, कोई नौ मीटर की सड़क है वो, नौ फुट की, जो कि सड़क जो है करीब पंद्रह फीट की वो, वो आधे इधर गड्ढे हैं, इधर गड्ढे हैं पूरे गांव के अंदर।
हम्म।
रसोड़े की बात है। और सफाई के मामले में पूरा बिल्कुल डाउन है मामला।
ठीक है, और कोई कुछ कहना चाहेगा? आपके हिसाब से वो कौन से बड़े मुद्दे हैं जिस पर जो है ध्यान देकर आप वोट करेंगे, अगर वो काम सही होगा तो आप आगे उस पार्टी की तरफ जाएंगे?
हमारे हिसाब से तो हमें अपने आप में सुधार करना चाहिए, सबको मिलजुल कर काम करना चाहिए। हमारी भी कुछ ज़िम्मेदारी बनती है देश के नागरिक के नाते।
क्या बात है, बहुत बड़ी बात इन्होंने कही, बहुत बड़ी बात इन्होंने कही। सिर्फ जो है आरोप लगाने पर और कमियां निकालने की ही बात नहीं है, एक जिम्मेदारी हमारी भी बनती है, हम अपनी जिम्मेदारी निभाएं और एक जिम्मेदारी, उसी जिम्मेदारी में से ये भी कहीं कुछ गलत हो रहा है तो हम आवाज उठाएं। लग रहा है आपको ऐसा कुछ कि गलत हो रहा है और वो सबसे बड़ी चीज है जिस पर ध्यान दिए जाने की जरूरत है, चाहे किसी भी पार्टी की सरकार हो। सबसे ज्यादा जरूरी आपके हिसाब से क्या?
सबसे ज़्यादा ज़रूरी हमारे जैसे Hapur है, Hapur में सबसे ज़्यादा एक तो गंदगी और यहाँ के लोगों को अपनी मेंटलिटी चेंज करनी चाहिए सबसे पहले तो। अगर हम ही लोग मेंटलिटी चेंज नहीं करेंगे तो हम किसी भी को ब्लेम नहीं कर सकते।
हम्म,
जैसे मैंने आपसे अभी पहले क्वेश्चन किया था कि हमारे यहाँ हम सात बजे भी अगर घर जाते तो हमें खुद को डर लगता है, लेकिन कहीं ना कहीं गलती हम लोगों की भी है जो।
जाहिर सी बात है, आ, एक डर जो लगता है यही आसपास के ही लोग हैं, वही लोग हैं, वो एक मानसिकता बदले, आ, कानून व्यवस्था भी बेहतर होने की जरूरत है। आपके हिसाब से सबसे ज्यादा जरूरी चीज क्या है जिसको आ, इस शहर की जरूरत है?
सर महिला की सेफ्टी मैं चाहता हूँ कि पहले ज़रूरी है।
बहुत जरूरी है
सर सेम थिंग है कि मेंटली जो मेंटल वो चेंज करना चाहिए।
जो सोच भी लोग बदले और एक तरह से इन्वॉल्वमेंट भी लोग बढ़ाए कहीं ना कहीं, आपके हिसाब से?
मेरे हिसाब से जो इंफ्रास्ट्रक्चर है हमारे Hapur का, ये बिल्कुल सही होना चाहिए, इसी से ट्रैफिक व्यवस्था सुधर जाएगी और ये धूल वूल जो होती है, डस्ट और ये पॉल्यूशन भी कम होगा, क्योंकि ट्रैफिक की वजह से पॉल्यूशन होता है, तो साफ सफाई भी चीज़ें अपने आप हो जाएंगी।
तो ये तमाम दिक्कतें
जब इंफ्रास्ट्रक्चर सही हो जाएगा तो साफ सफाई भी हो जाएगी शहर की।
जी इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर हो तो ये तमाम दिक्कतें, रियल ग्राउंड की दिक्कतें मैंने आपको इस प्रोग्राम के जरिए बताई, जिस पर ध्यान दिए जाने की ज़रूरत है, चाहे ट्रैफिक हो, लॉ एंड ऑर्डर की बात हो, महिलाएं जिस तरह से सुरक्षित यहाँ पर महसूस कर रही हैं, कृषि को लेकर तमाम लोगों ने अपनी बातें रखी, रोजगार को लेकर ये बातें बताई कि रोजगार यहाँ बेहतर होना चाहिए ताकि युवाओं को यहाँ से छोड़कर कहीं और बाहर ना जाना पड़े। पार्टियां तमाम आ रही हैं, दावे और वादे तमाम कर रही हैं, लेकिन जो ये रियल प्रॉब्लम है इसी आधार पर कहीं ना कहीं जनता जो है रुख करेगी उस पार्टी का और चुनाव में वही पार्टी आगे सामने आएगी जीत के साथ। हमारे इस खास प्रोग्राम में फिलहाल इतना ही। बैलेट बॉक्स में मिलूंगा किसी और शहर में, फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।